तो स्टूडेंट फाइनली वो घड़ी आ गई है जिसका आपको बड़ी बेसब्री से इंतजार था, यानी कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की date sheet जारी कर दी गई है, यानी कि यूपी बोर्ड का Time table जारी हो चुका है, जो आज मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कराने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, आपके जो एग्जाम होने वाले हैं ये दो पाली में होंगे और आपके पेपर जो स्टार्ट हो रहे हैं ये हो रहे हैं 22 फरवरी से। ये दोस्तों 22 फरवरी 2024 से यूपी बोर्ड के एग्जाम्स स्टार्ट हो रहे हैं। दो पाली में आपके पेपर होंगे, टाइमिंग क्या रहेगी, सब कुछ मैं आपको ईच एंड एवरीथिंग डिटेल में एक्सप्लेन कराता हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं टाइम के बारे में। तो देखो, दो पाली में आपके जो पेपर होंगे तो उसमें पहली पाली का जो टाइम रहेगा वो रहेगा सुबह साढ़े आठ बजे से लेके पौने बारह बजे तक, यानी कि आपको सवा तीन घंटे, तीन घंटे पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा। इन तीन घंटे पंद्रह मिनट में पंद्रह मिनट तो आपको मिलेंगे क्वेश्चन पेपर को रीड करने के और तीन घंटे आपको दिए जाएंगे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के। तो जिनका मॉर्निंग में पेपर होगा वो रहेगा साढ़े आठ बजे से लेकर पौने बारह बजे तक। इसके बाद अगर आपका पेपर सेकंड पाली में होता है तो सेकंड पाली की जो टाइमिंग रहेगी वो दोपहर के दो बजे से लेकर सवा पाँच बजे तक, यानी कि आपको भी सवा तीन घंटे मिलेंगे, लेकिन ये टाइम रहेगा दोपहर के दो बजे से लेकर सवा पाँच बजे तक का। ये द्वितीय पाली यानी कि सेकंड पाली वालों का टाइम रहेगा, ठीक है। और आपके हाई स्कूल एंड इंटरमीडिएट यानी कि Class 10th और Class 12th दोनों ही के जो एग्जाम्स स्टार्ट हो रहे हैं ये हो रहे हैं 22 फरवरी से, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया, टाइमिंग पता चल गई, डेट पता चल गई। अब मैं आपको सब्जेक्ट वाइज एक्सप्लेन कराता हूं कि कब किस क्लास का कौन सा पेपर है, तो इसको बड़े ध्यान से आप समझिएगा, ठीक है। बात करते हैं हम 22 फरवरी, दिन रहेगा बृहस्पतिवार। तो ये जो आपका हाई स्कूल का जो पेपर होगा ये होगा आपका हिंदी का, ठीक है, हाई स्कूल का हिंदी का पेपर होगा। और इंटरमीडिएट वालों का होगा सैन्य विज्ञान का, ये प्रथम पाली वालों का है, यानी कि सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर पौने बारह बजे जिनका पेपर होगा ये हाई स्कूल वालों का होगा हिंदी का, और इंटरमीडिएट का होगा आपका सैन्य विज्ञान का अगर आपका है तो। द्वितीय पाली सेकंड पाली में जो पेपर होगा ये वाणिज्य का होगा। किसका होगा? वाणिज्य का हाई स्कूल का होगा। और इसके बाद इंटरमीडिएट का होगा हिंदी का, सामान्य हिंदी या हिंदी, अगर आपका सामान्य हिंदी है तो आपका सामान्य हिंदी होगा, या फिर आपका विशिष्ट हिंदी है तो आपका विशिष्ट हिंदी का होगा। ये दोपहर के दो बजे से लेकर सवा पाँच बजे होगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम तेईस फरवरी को। तो जो तेईस फरवरी को जो पेपर होगा ये आपका अरबी या फारसी अगर आपका है या पाली भाषा है तो ये पेपर होगा। इसके बाद नागरिक शास्त्र का होगा इंटरमीडिएट का, नागरिक शास्त्र अगर आपका है तो आपका नागरिक शास्त्र का होगा। और द्वितीय पाली वालों का जो दोपहर में पेपर होगा संगीत गायन, अगर आपके एग्जाम में सब्जेक्ट में संगीत गायन है तो होगा। और इसके अलावा इंटरमीडिएट के ये जो सब्जेक्ट आपको देखने को मिल रहे हैं ये आपके पेपर होंगे, यानी कि आपके कृषि शास्त्र विज्ञान और ये जो पेपर आपको मिल रहे हैं अगर आपके सब्जेक्ट में है तो इनके पेपर होंगे। इसके बाद बात करते हैं हम 27 फरवरी, ठीक है, 27 फरवरी को आते हैं। 27 फरवरी को जो हाई स्कूल का पेपर होगा या मैथ का, इस बार गणित का पेपर थोड़ा सा जल्दी हो रहा है तो गणित पे आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा। मैथ का जो पेपर होगा ये आपका साढ़े आठ बजे से होगा, ठीक है। इसके बाद इंटरमीडिएट में इतने सारे सब्जेक्ट है, अगर इनमें से आपका कोई है, वैसे तो होते नहीं है ये सब्जेक्ट, अगर आपका इनमें से कोई है तो आप इसको लिस्ट को एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब आते हैं हम द्वितीय पाली में, इसमें ऑटोमोबाइल्स अगर है तो पेपर होगा, नहीं है तो छोड़ दीजिएगा इसको। लेकिन यहाँ पे व्यवसाय अध्ययन का वाणिज्य वर्ग के लिए जो कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो उनका यहाँ पे व्यवसाय अध्ययन का होगा, यानी कि बिजनेस स्टडी का पेपर होगा। और अगर आपका गृह विज्ञान है, होम साइंस, तो आपका होम साइंस का पेपर होगा, ठीक है। सत्ताईस तारीख का है ये। अट्ठाईस फरवरी को आते हैं तो अट्ठाईस फरवरी को प्रथम पाली वालों का जो पेपर होगा संस्कृत का, क्लास टेंथ हाई स्कूल का संस्कृत का होगा और इकोनॉमिक्स का अर्थशास्त्र का पेपर होगा, ये इंटरमीडिएट का पेपर होगा, ठीक है। यानी कि क्लास ट्वेल्थ का इंटरमीडिएट का पेपर है अट्ठाईस फरवरी को। द्वितीय पाली वालों का जो पेपर होगा ये संगीत वादन का होगा और चित्रकला अगर है तो चित्रकला का पेपर ये इंटरमीडिएट का होगा। आगे बढ़ते हैं उनतीस फरवरी को, तो उनतीस फरवरी को जो आपके पेपर होंगे ये आपका हाई स्कूल का पेपर साइंस का होगा, विज्ञान का पेपर है। प्रथम पाली, पाली को जरूर याद रखिएगा। देखो पाली में बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे टाइम दिया गया है कि साढ़े आठ बजे से पौने बारह बजे तक प्रथम पाली है, तो ये पेपर इनका साइंस का होगा क्लास टेंथ। इसके बाद इंटरमीडिएट का अरबी, फारसी, लेखाशास्त्र वाणिज्य वर्ग के लिए लेखाशास्त्र यानी कि अकाउंट का पेपर होगा और अरबी फारसी अगर आपके सिलेबस में कोर्स में है तो ये अरबी फारसी वालों का पेपर होगा। द्वितीय पाली वालों का कृषि का होगा और जीव विज्ञान या फिर गणित का पेपर होगा आपका इंटरमीडिएट का। एक मार्च का जो आपका पेपर होने वाला है प्रथम पाली मानव विज्ञान अगर आपके एग्जाम में है, और इधर इंटरमीडिएट का उर्दू, गुजराती, पंजाबी, बंगाली ये भाषाएं हैं, भाषा का पेपर होगा लैंग्वेज का अगर आपके है तो इनका पेपर होगा। सेकंड पाली वालों का एनसीसी अगर है और ये मानव विज्ञान। इसके बाद आते हैं दो मार्च को। दो मार्च को जो पेपर होगा हेल्थ केयर ज़्यादातर नहीं होता है, संगीत गायन अगर है तो ये पेपर होगा। मोबाइल रिपेयर, अंग्रेजी का पेपर तो सभी का होगा कॉमन, तो ये अंग्रेजी का पेपर आपका जो होने वाला है ये क्लास ट्वेल्थ इंटरमीडिएट जो है ये दो मार्च को पेपर होगा। कब होगा? दो मार्च को इंग्लिश का पेपर है आपका, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम चार मार्च पे। तो बच्चों चार मार्च को जो पेपर होगा ये इंग्लिश का पेपर होगा क्लास टेंथ का, क्लास टेंथ हाई स्कूल का इंग्लिश का पेपर है आपका प्रथम पाली में साढ़े आठ बजे से लेकर पूरे बारह बजे तक, ठीक है। इसके बाद इंटरमीडिएट में ये सब्जेक्ट अगर आपके हैं तो ये सब्जेक्ट के पेपर आपके हो जाएंगे।
फिर द्वितीय पाली में अगर सुरक्षा ये सब्जेक्ट कमी होते हैं, अगर है तो पेपर होगा, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दीजिएगा। भौतिक विज्ञान ये फिजिक्स का पेपर होगा Class 12th का, मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, तर्कशास्त्र, ठीक है। और यहाँ पे आ जाते हैं 5 तारीख को, तो 5 तारीख को गृह विज्ञान अगर ये आपके सब्जेक्ट हैं तो इनके पेपर होंगे और ये आप देख लीजिए, ठीक है। और इसके बाद ये छः चित्रकला, रंजन, कंप्यूटर अगर है तो 6 मार्च को चित्रकला का, रंजन कला का पेपर है, बाकी इंटरमीडिएट के ये पेपर है, ठीक है। और ये 7 मार्च को सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा, Class 10th का प्रथम पाली में सामाजिक विज्ञान का पेपर है, इंटरमीडिएट के ये सब्जेक्ट है, ये इनके पेपर होंगे। इसके बाद 9 मार्च को भी पेपर है, 9 मार्च को भी देख लीजिए, गुजराती, उर्दू, पंजाबी, बंगाली अगर ये हैं तो ये पेपर होंगे, ये आपके Class 12th के हैं, ठीक है। इसके बाद ये केमिस्ट्री का पेपर आपका यहाँ पे होगा, ठीक है। समाजशास्त्र और केमिस्ट्री का पेपर ये आपका किस डेट में है ये मैं ऊपर आपको बताता हूँ, ये 7 तारीख में है, ठीक है। और बस ये आपके पूरे पेपर हो गए। अब स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप देख लीजिएगा, आपका जिस भी पाली में पेपर होगा तो बस आपको उस पाली को टाइम आपका जो एडमिट कार्ड दिया जाएगा उस पर बिल्कुल क्लियर लिखा होगा कि किस पाली में आपका कौन सा पेपर है, तो आपको कन्फ्यूज होना नहीं है। मेन हाई स्कूल में जो मेन मेन सब्जेक्ट होते हैं वो जैसे हिंदी होता है सभी का, ज़्यादातर हिंदी है तो आपको हिंदी को देखना है, मैथ है तो फिर आपका 27 तारीख को पेपर डायरेक्टली मैथ का होगा। अगर आपका ये सब्जेक्ट नहीं है तो इनको छोड़ दीजिएगा। 22 के बाद आपको 4 दिन का गैप मिल रहा है, ये आपका पहुंच जाएगा मैथ का। इसके बाद आ जाना है आपको, फिर आपको संस्कृत का मिलेगा 28 तारीख में। कब मिलेगा? 28 तारीख में, यानी कि एक दिन 28 तारीख संस्कृत का हो जाएगा। फिर उसके बाद आप देखेंगे तो 29 तारीख में जो आपका पेपर है ये साइंस का हो जाएगा। और इसके बाद आप देखेंगे तो जो आपका मेन है इंग्लिश का पेपर 4 तारीख में हो जाएगा, इंग्लिश का 4 तारीख में पेपर हो जाएगा, ये हाई स्कूल में बता रहा हूँ आपको। और ये चित्रकला तो ये आपका 6 तारीख में हो जाएगा, ठीक है। ये इसके बाद सामाजिक विज्ञान आपका है तो ये 7 तारीख में हो जाएगा और 7 तारीख में आपके पेपर एंड हो जाएंगे, ठीक है। और बाकी फिर ये पेपर आपके नहीं होते हैं तो ये आपके पेपर हो जाएंगे, ठीक है। तो मेन मेन जो आपके पेपर है उनको आप देख लीजिएगा, जो भी पेपर आपके होने वाले हैं, ये Time table मैंने आपको बता दिया है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.